So hello and welcome back guys, स्वागत है आपका एक अनदर वीडियो। आज हम लोग टीम करने वाले हैं ग्रिफिन। जी हाँ, आज हम लोग टीम करने वाले हैं ग्रिफिन। तो यहाँ आप लोगों को शायद नीचे की तरफ दिख रहा होगा, मैंने एक ग्रिफिन ऑलरेडी नॉकआउट कर रखा है खुले में, और हम लोग इसे टीम करने वाले हैं, खुले में ही टीम करेंगे। और यहाँ पे एक और ग्रिफिन हमारे ऊपर उड़ रहा है, इसको देखना है कि कौन सा लेवल का है। पर बट उससे पहले हम लोग जो जिसे नीचे नॉक कर रखा है उसको टेम करते हैं। तो फिलहाल के लिए मुझे तो यही सबसे हाईएस्ट लेवल का दिखा था, और लग रहा है यही हाईएस्ट लेवल का भी है हमारे पास इस एरिए में। तो कोई बात नहीं, चलिए इसे जल्दी से पहले टेम करेंगे हम लोग, फिर उसके बाद अगर कोई दूसरा भी दिख रहा होगा तो उसे भी टेम करने की कोशिश करेंगे। तो यहाँ पे पहले मेक श्योर करेंगे कि आजू बाजू जितने भी थ्रेड्स हैं सभी को क्लियर कर दें, आई मीन जितने भी खतरनाक डायनो। बाद में अगर ये सब हिट देने लगेंगे तो इसकी जो टेमिंग इफेक्टनेस है बिल्कुल ड्रॉप हो जाएगी। तो यहाँ पे एक और हमें दिख रहा है, देखिए ये यहाँ पे देखिए कितने सारे ज़्यादा, बहुत ज़्यादा डायनो आ रहे हैं जो कि बहुत ज़्यादा डेंजरस हैं। अगर आप लोग इसे टेम कर रहे हैं ग्रिफिन वगैरह को तो मेक श्योर करिएगा कि आप लोग स्पाइक यूज करें, बहुत सारे स्पाइक आजू बाजू बिछा दें, तो उससे क्या होगा कि जो विल्ड डायनो उनसे आप बचे रहेंगे। और यहाँ पे आप लोग को दिख रहा होगा, यहाँ पे मैंने पंद्रह गुना फास्ट स्मूथिंग ब्लेम यूज़ किया है, फिर भी ये जो इसकी स्पीड है, हमारी टेमिंग की स्पीड है, वो बहुत स्लो जाने वाली है। चलिए मैं आपको दिखाऊंगा अभी बाद में, बट उससे पहले हमें प्लेस करके किबल्स लेने हैं। तो यहाँ पे प्लेसिंग का ऑप्शन नहीं दे रहा, आई मीन थोड़ा सा एडजस्ट करना पड़ेगा हमें यहाँ पे। तो इससे उसके लिए मैंने यहाँ पे एक जो है स्टोन का जो फाउंडेशन होता है मैंने उसे ले लिया, इसको प्लेस करेंगे आजू बाजू, फिर उसके बाद इसके ऊपर रख के चीप स्टेशन को हम लोग इस किबल्स निकालेंगे। तो चलिए इसको रख दिया मैंने फाइनली। अब हम लोग किबल्स ले लेते हैं। हमें ऑल सोर्स किबल्स चाहिए टीम करने के लिए। अगर हमारे पास ग्रिफिन्स किबल्स होता तो और ज़्यादा तेज़ी से फास्ट टीम हो जाता ये हमारा, बट रिप्लेसमेंट के तौर पे हम लोग इसे किबल्स देंगे, वो भी एलोसोर्स किबल्स देंगे। तो चलिए यहाँ पे मैंने किबल्स तो ले लिया। अब बारी इसकी इन्वेंट्री में देने की, जैसा कि आप लोगों को पता ही होगा कि जो ग्रिफिन्स होते हैं बहुत ही ज़्यादा टाइम लेते हैं टेम करने के लिए, और साथ साथ बहुत ज़्यादा हार्ड होते हैं टेमिंग के लिए। और यहाँ पे आपको जैसा कि दिख रहा होगा लेवल नब्बे का है ये, और फिर भी ये बहुत ज़्यादा स्लो जाने वाला है। चलिए आप लोग देख लीजिएगा कि ये एक बार में कितना परसेंट जाता है, पता नहीं क्यों, बट ग्रिफिन जो होते हैं बहुत ही ज़्यादा बहुत ज़्यादा लो जाते हैं टेमिंग के मामले में। और साथ साथ हमें बहुत सारे नॉर्को की भी ज़रूरत पड़ेगी। अगर आप लोग ग्रिफिन टेम करने जाते हैं तो नॉर्को यूज करना ज़रूर भूलिए, सॉरी नॉर्को कैरी करना मत भूलिएगा। अगर आप लोग नॉर्को कैरी नहीं करेंगे तो बिल्कुल इसे टेम नहीं कर पाएंगे। तो यहाँ पे मैं वेट करता हूँ, देखता हूँ ये एक बार में कितना परसेंट जाता है। आई थिंक ये करीब करीब चार पाँच छः परसेंट तो जाना ही चाहिए मुझे जहाँ तक लग रहा। अगर मिनिमम बहुत ज़्यादा मिनिमम जा रहा तब की बात कर रहा मैं। तो चलिए देख लेते हैं हम लोग जल्दी से कि ये एक बार में कितना, और यहाँ पे एक बार में सिक्स पॉइंट टू परसेंट जा रहा है, जबकि मैं इसने इसे किबल्स दिया और साथ साथ किबल्स देने के बावजूद मैंने इसे पंद्रह गुना स्मूथिंग ब्लेम दिया है, तब भी ये zero six six point two percent जा रहा।
मुझे तो बिल्कुल उम्मीद ही नहीं हो रही थी कि नहीं इतना ज़्यादा लेट होगा। और यहाँ पे देखिए एक हाई लेवल का मुझे दिखा था, अभी भी वो जो हमारा है दूसरा वाला वो टीम हो रहा है, उसको मैंने उसी तरह टेमिंग के लिए छोड़ दिया है। और यहाँ पे मुझे 150 लेवल का दिखा था, बट मैं इसे नॉकआउट नहीं कर पाता हूँ, मुझे पहले इसे ट्रैप करना चाहिए था। मैं सोचता हूँ इसको भी रिवाइव करते हैं साथ में, बट ये हो नहीं पाता है। तो चलिए इसको मैं थोड़ा सा हटा देता हूँ वीडियो से, ताकि वीडियो ज़्यादा लंबी ना हो, क्योंकि ये बिल्कुल नॉकआउट नहीं हो पाता है। मैंने बहुत कोशिश किया था खुले में नॉकआउट करने की, बट जैसे ही नॉकआउट होने लगता है तो ये भग जाता है। सो ऑल राइट गाइस, हम लोग आ चुके हैं वापस। यहाँ पे आपको दिख रहा होगा कि हमारा जो टेमिंग प्रोसेस है अभी भी चल रहा है। ये टोटल दो किबल्स खा चुका है हमारा, और हमें ज़रूरत पड़ेगी अब नॉर्को की। तो यहाँ पे मैं इसे बायोटॉक्सिन देने वाला हूँ ताकि ये जल्दी से अनकॉन्शियस से उठ न जाए। तो यहाँ पे चलिए थोड़ा सा अनकॉन्शियस के लिए इसको बायोटॉक्सिन फीड कर देते हैं। और जैसे ही मैंने इसे बायोटॉक्सिन फीड किया, अब हमें ज़रूरत पड़ेगी थोड़े से और क्यूबल्स की। तो चलिए कीबल्स और ले लेते हैं, क्योंकि छः ही कीबल्स में नहीं होने वाला है हमारा। टोटल पंद्रह कीबल्स के आसपास चाहिए, बारह या फिर पंद्रह कीबल्स, इन दोनों के बीच में हमें चाहिए कीबल्स। तो यहाँ पे मैंने थोड़ा सा और वाला सोर्स कीबल्स ले लिया और मैं इसको कीबल्स देने वाला हूँ। और साथ ही साथ यहाँ पे थोड़ी सी टिक यूज करने वाला हूँ, ताकि हम लोग थोड़ा सा टाइम को अवॉइड करते हुए, आई मीन टाइम को थोड़ा सा फास्ट तरीके से पास करते हुए, और हम लोग इसे टेमिंग की तरफ बढ़ चुक बढ़ बढ़ चलें। तो यहाँ पे तो पहले इसको कीबल्स दे देते हैं, चलिए। और यहाँ पे फाइनली मैंने इसे कीबल्स दे दिया। अब ये देखिए तीसरा बार ये होने वाला है, ये थर्ड टाइम से है हमारा, और काफ़ी ज़्यादा टाइमिंग का अंतराल है। इन सभी के बीच में जो टाइम का डिफरेंट है, गैप है, वो बहुत ज़्यादा है। आई थिंक एक बार, एक, एक बार जाने के लिए करीब करीब ले रहा तीन से पाँच मिनट तक ले रहा। इन दोनों के बीच में ये एक बार जा रहा। यहाँ पे देखिए हमारा जो अठारह परसेंट डन हो चुका है, और यहाँ पे मैं आ चुका हूँ, यहाँ पे अपना क्वेटजल भी ला चुका हूँ। देखिए लेफ्ट साइड में हमारा ऊपर की तरफ क्वेटजल दिख रहा होगा। मैंने क्वेटजल इसलिए लाया क्योंकि मेरे क्वेटजल के ऊपर एक स्लीपिंग बैग है। हम लोग इसमें स्लीप करने वाले हैं। जैसे ही हम लोग इसमें स्लीप करेंगे तो जो हमारा टाइम है थोड़ा सा फास्ट तरीके से पास होगा, और साथ ही साथ थोड़ा सा टेमिंग का जो इफेक्टनेस है, जो टेमिंग का प्रोसेस है, वो फास्ट तरीके से थोड़ा सा बढ़ जाएगा। तो यहाँ पे मैं एक, एक बार रेस्ट कर चुका हूँ, आई मीन स्लीप ले चुका हूँ, स्लीपिंग कर चुका हूँ। देखते हैं एक बार में कितना परसेंट गया ये हमारा। जी हाँ, यहाँ पे काफ़ी अच्छा खासा जा चुका है, फोर्टी थ्री परसेंट दिखा रहा है। आई मीन पिछली बार अठारह हुआ था, अठारह से प्लस हुआ है। तो थोड़ा सा और बायोटॉक्सिन फीड कर देते हैं और फिर एक बार स्लीप करते हैं, फिर देखते हैं कि ये अब फोर्टी थ्री से कितना परसेंट एक बार में जा सक, जा सकता है। और मुझे ये भी देखना पड़ेगा शायद कि मैं स्लीप भी कर सकता हूँ कि नहीं अब दोबारा, क्योंकि लगता नहीं है मुझे, क्योंकि एक ही बार स्लीप कर सकते हैं। अगर दो बार स्लीप करेंगे तो फिर आपको बहुत लंबे टाइम तक जगह रहना पड़ेगा, तभी जाके आप दोबारा स्लीपिंग स्लीप कर सकते हैं। तो चलिए एक बार देख लेते हैं, अगर स्लीप कर पाऊँगा तो ठीक है, अदरवाइज़ हमें फिर से वेट करना पड़ेगा। उससे पहले यहाँ पे थोड़ा सा कीबल्स और दे देते हैं।
क्योंकि अगर किबल्स कम पड़ जाएंगे तो जितनी बार हमने वेट किया था, जितना टाइम हमने वेट करके इसे टेम किया है, सारी चीज़ें पानी में चली जाएंगी। हमें फिर से सब कुछ करना पड़ेगा और साथ साथ ये खड़ा हो जाएगा। I mean tame without tame हुए और टेमिंग की फिटनेस बिल्कुल ड्रॉप कर देगा, तो हमें वो नहीं चाहिए। बिल्कुल हमें इसकी टेमिंग की फिटनेस नहीं ड्रॉप करानी, जितना हो सके उतना इसको प्लस करके रखना है। तो चलिए जल्दी से फिर से देखते हैं एक बार सो के कि ये कितना परसेंट जाता है इस बार, क्योंकि हमारा 48% ऑलरेडी हो चुका है। और यहाँ पे मैं फिर से सो सकता हूँ एक बार। चलिए ठीक है, ये तो प्लस पॉइंट है हमारे लिए। और देखते हैं अब कितना टाइम पास होता है। टाइम पास हो गया हमारा। चलिए अब देखते हैं यह 48 से कितना परसेंट बढ़ के गया है हमारा। चलिए इसे भी देख लेते हैं हम लोग। और ये 48 से हमारा 61% हो चुका है, करीब करीब ये हमारा गया है दो बार, और ये तीसरा बार कंप्लीट होने वाला है हमारा। और जैसे ये तीसरा बार कंप्लीट होगा, कंप्लीट होते ही हमारा हो जाएगा ये 67 हो चुका है देखिए। और यहाँ पे मैंने इसी दौरान एक और नॉक कर लिया था, तो हम लोग इसे मीट से टीम करने वाले हैं, क्योंकि टाइम जो है बहुत ज़्यादा लगा था इसको टीम करने के लिए, तो जितना मस्ती हो सकता था मैंने किया इसमें। तो यहाँ पे मैंने एक और नॉक तो कर दिया है। चलिए तो इसको क्या करेंगे हम लोग, एज ए experiment यूज करेंगे, हम लोग टेम नहीं करेंगे इसको, और इसे मीट से टेम करने की कोशिश करेंगे। तो यहाँ पे फ़िलहाल के लिए मेरे पास मीट बहुत कम है, चलिए थोड़ा सा मीट देख लेते हैं कहीं से, क्योंकि हमें मीट की ज़रूरत पड़ने वाली है। तो यहाँ पे मुझे एक स्टीवो दिख रहा है, चलिए इसका मीट ले लेते हैं हम लोग थोड़ा सा, इसे किल करना पड़ेगा हमें मीट के लिए। और यहाँ फाइनली मैंने इसे मार दिया। चलिए थोड़ा सा देखते हैं कितना मीट हमें मिलता है। आई थिंक इतने में हो जाना चाहिए, बट कोई बात नहीं। चलिए एक और ले लेते हैं, शायद कम पड़ जाए हमें। यहाँ पे इस, इसी टीको का भी मीट ले लेते हैं हम लोग, और ये अच्छी बात है हमें। चलिए इसे भी, ये भी, इसे भी मार दिया हमने, और इसका भी मीट ले लेते हैं थोड़ा सा। और साथ साथ हम आई थिंक हमारे पास एक या दो PRIME MEAT भी हो चुका है। देखते हैं PRIME MEAT से कितना परसेंट जाता है। हालांकि मैंने 15 गुना स्मूथिंग ब्लेम इसे भी दे दिया है, लेवल 60 है हमारा। और यहाँ पे मैंने 3 PRIME MEAT दिया और तीनों एक ही साथ बढ़ते हुए चला जा रहा है। यहाँ पे देखिए 6.9 हो चुका है, तीनों PRIME MEAT खत्म हो चुके हैं हमारे। और यहाँ पे मैंने मीट भी दे दिया, देखिए अपने आप बढ़ते हुए जा रहा है, एक एक परसेंट एक बार में जा रहा है हमारा। I think जैसे जैसे टेमिंग इफेक्ट ड्रॉप हो रही है, जो बढ़ने का पॉइंट है वो भी कम होता जा रहा है। अब 0.6% जा रहा है एक एक बार में। I think और मीट की ज़रूरत पड़ेगी हमें। और इसके पास भी हमारे पास भी मीट नहीं है, हमें कहीं से लाना पड़ेगा। चलिए जल्दी से मीट लेके आते हैं कहीं से, अदरवाइज़ थोड़ी सी दिक्कत हो सकती है हमें। देखते हैं ये कितना परसेंट जाता है जल्दी जल्दी में। आई I mean mean, पता नहीं क्यों ये इतना जल्दी फास्ट तरीके से मीट से टेम हो रहा, ये मुझे कुछ अंदाज़ा नहीं है इसके बारे में। मुझे लगता है कि ये काफ़ी देर से हंग्री था इसलिए शायद ऐसा हो रहा है। तो चलिए जल्दी से ब्रुंटोस को मार के हम लोग इसकी PRIME MEAT अगर मिलता है तो अच्छी बात है, नहीं तो फिर नॉर्मल RAW MEAT ले लेते हैं। तो ऑल राइट गाइस, हम लोग आ चुके हैं वापस, हमने मीट वगैरह कलेक्ट कर लिया है। चलिए जल्दी से इसकी इन्वेंट्री में दे देते हैं ताकि हमें हमारा जो टेमिंग इफेक्टनेस है इसे जल्दी से ड्रॉप ना हो, क्योंकि अगर इसके इन्वेंट्री में मीट वगैरह नहीं रहेगा तो हमारा जो टेमिंग इफेक्टनेस है ड्रॉप होना शुरू हो जाएगा। और ये 27% हो चुका है, बहुत ही फास्ट हो रहा है। आई थिंक ये हंग्री है हमारा काफ़ी देर से, इसलिए जल्दी जल्दी हो रहा है। ये देखिए कितना फास्ट तरीके से हो रहा है मीट से हमारा टेमिंग ये। आई थिंक अगर हम लोग इसे केबल से टेम किए होते तो बहुत जल्दी टेम हो जाता हमारा। और ये देखिए PRIME MEAT लिए जा रहा है, लिए जा रहा है, 47 हो चुका है। मुझे लगता है इससे पहले ये हो जाएगा। चलिए देख लेते हैं कौन सा पहले होता है। और यहाँ पे देखिए 56% हो चुका है, बहुत तेज़ी से टेम हो रहा है। मुझे पता नहीं किस लिए तेज़ी से टेम हो रहा है, बट जो भी रीज़न हो काफ़ी तेज़ी से टेम हो रहा है ये। ये देखिए 68 हो चुका है हमारा, वो सारी मीट्स ख़त्म हो गई हमारी। और PRIME MEAT रहता तो जल्दी से टेम हो जाता हमारा ये। और ये फाइनली जो है आके यहाँ पे अटक गया हमारा। कितना 65% हो चुका था और 65% आते ही ये बिल्कुल अटक चुका है। अब लेने वाला ये बहुत ज़्यादा टाइम, क्योंकि मुझे नहीं लगता अब इससे ज़्यादा फास्ट ये टीम होने वाला है। तो यहाँ पे आपको दिख रहा होगा कि कितना ज़्यादा स्लो हो गया ये, और इसका फूड लेवल फुल होने वाला है ऑलमोस्ट, शायद इसलिए ऐसा हो रहा है, जो भी रीज़न हो। अब देखिए ये 65% हो चुका है, बट अब हम लोग उसे छोड़ देंगे, अब उसकी हमें ज़रूरत नहीं। अगर ये अपने से टेम हो जाएगा तो अच्छी बात है, अदरवाइज हम लोग उसे छोड़ देंगे। और यहाँ पे आपको दिख रहा होगा कि हमारा जो हमने पहले टेम कर रखा था उसको भी, इसकी भी स्पीड बढ़ रही है धीरे धीरे। और ये सीधे सीधे अब एक एक परसेंट जा रहा है, काफ़ी ज़्यादा लो जा रहा है हमारा जहाँ तक लग रहा, बट कोई बात नहीं, जाने देते हैं। साथ में इसे भी टेम करते हैं और उसे भी। और देखिए, और ये हमारा 80% हो चुका है, काफ़ी देरी से हम लोग इसे टेम कर रहे हैं। तो यहाँ पे टाइम को पास करने के लिए मैंने यहाँ पे कर दिया वीडियो को 1.9 गुना फास्ट, ताकि हमारा जो टाइम है काफ़ी तेज़ी तरीके से बीत सके, क्योंकि वीडियो बहुत ज़्यादा हो रही थी बोरिंग। और यहाँ पे इसी दौरान मैंने एक और टेमिंग प्रोसेस स्टार्ट कर दी। यहाँ पे आप लोग लेवल्स दे सकते हैं कौन कितना परसेंट जा चुका है फिलहाल के लिए। तो चलिए जल्दी से हम लोग इसे भी टेम कर लेते हैं। यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं मैंने क्या नॉकआउट कर रखा है यहाँ पे। और यहाँ पे हमें इसके लिए स्मूथ ब्लेम की ज़रूरत तो नहीं है, अगर स्मूथ ब्लेम नहीं यूज करेंगे तो हमें नॉर्को फिट करना पड़ेगा इसे, तो कोई दिक्कत नहीं, हम लोग इसे जल्दी से टेम करने के लिए इसे स्मूथ ब्लेम दे देते हैं। और यहाँ पे मैंने इसे 15 गुना स्मूथ ब्लेम दे दिया, और जैसे ही मैंने इसे स्मूथ ब्लेम दिया, इस ये एक बार में टेम होकर स्टार्ट हो जाएगा, क्योंकि इसका जो अनकॉन्शियस लेवल काफ़ी तेज़ी तरीके से ड्रॉप हो रहा है, ये देखिए। और इसका जो वेट वगैरह ठीक ही ठाक है, 56% आराम से कुछ भी इसके अंदर छुपा सकते हैं हम लोग इसके वेट के अनुसार। और साथ ही साथ इसको कहीं पर भी फेंक देंगे या फिर रख देंगे, कोई देख नहीं पाएगा अगर मल्टीप्लेयर में यूज कर रहे हैं तो हम लोग इसको। तो यहाँ पे देखिए इसका जो परसेंट है 86% हो चुका है हमारा। और यहाँ पे ये मीट वाले का देख सकते हैं, इसको भी थोड़ी सी नॉर्को की ज़रूरत पड़ेगी, तो चलिए इसे नॉर्को को फीड कर देते हैं। और यहाँ पे ये 73% हो चुका है और यहाँ पे ये 86% हो चुका है। दोनों काफ़ी अच्छे लेवल पे चल रहे हैं, आई थिंक दोनों साथ में ही टीम हो जाएंगे। ये एक बार और कंप्लीट होने वाला है हमारा, और ये एक बार और कंप्लीट हो गया हमारा। ये 92% हो चुका है हमारा, और ये 92% हो चुका है। अब जल्द ही ये टीम हो जाएगा, दो बार और जाएगा आई थिंक, दो बार जैसे ही जाएगा और ये टीम होकर बिल्कुल रेडी हो जाएगा।
और मैं इसे किबल्स देने वाला हूँ क्योंकि ये लेने वाला है बहुत ज़्यादा टाइम मीट से, और मीट को यहीं पे पॉज कर देते हैं। अब इसको दे देते हैं किबल, ताकि ये भी किबल्स टेम हो जाए थोड़ा सा फास्ट तरीके से, क्योंकि वीडियो बहुत ज़्यादा हो रही थी लंबी, करीब करीब वीडियो जा रहा था ट्वेंटी प्लस, तो इसलिए मैंने इसे थोड़ा सा फास्ट करके ताकि मैं इसे पंद्रह तक एडजस्ट कर दूं। अगर पंद्रह ना जाए तो सोलह सत्रह तक ही एडजस्ट कर दूं, ये मेरा प्लान है। तो चलिए जल्दी से देखते हैं। और ये हमारा 92 से 98 हो चुका है, दो परसेंट और रह गया है। जैसे ही दो परसेंट जाएगा टीम हो जाएगा। और यहाँ पे ये 82 पे अटका था, 82 से केबल लिया, ये 90 हो गया है। अच्छा खासा जा रहा है ये भी, और ये ऑलमोस्ट डन होने ही वाला है। आई मीन ये टीम हो जाएगा हमारा इस बार, ये देखिए, और ये टेम होने ही वाला है, बिल्कुल रेडी हो गया हमारा टेम होने के लिए जीरो पॉइंट। और फाइनली ये देखिए हमारा 132 का एक ग्रिफिन टेम हो चुका है, जिसका लेवल है 132। अब हम लोग इसे देने वाले हैं एक गोल्डन चैन, ताकि इसका थोड़ा सा स्पीड वगैरह बढ़ सके और साथ साथ स्टेमिना वगैरह बढ़ सके। और इसे हम लोग देंगे बहुत सारे लेवल्स। जी हाँ, हम लोग इसे लेवल्स देने वाले हैं। तो लेवल अप करने के लिए मैं इसे देने वाला हूँ पोटेंशियल डस्ट। हालांकि यह पोटेंशियल डस्ट हर एक, हर एक सर्वर में नहीं काम करेगा। आई I mean mean, ये फ़िलहाल जो मैं खेल रहा हूँ वो हमारा है हैक वर्जन, तो इस हैक वर्जन में ये हमारा काम करेगा। यहाँ पे देख सकते हैं कैसा लग रहा है हमारा व्यू वगैरह, और इसका पंख वगैरह भी आपको दिख रहा होगा कितना मस्त लग रहा उड़ने में इसके साथ। तो ये था इसके मज़े। और चलिए जल्दी से मैं आपको दिखा देता हूँ इसको लेवल अप भी करके। तो हमें स्मूथ सॉरी स्मूथ ब्लेम कह रहा है, हमें लेना पड़ेगा पोटेंशियल डस्ट। यहाँ से देखिए चल हमारे क्वेट्जल के ऊपर पोटेंशियल डस्ट पड़ा है। आई मीन इसके बैकपैक में मैंने रख रखा है। चलिए इसे ले लेते हैं थोड़ा सा। यहाँ पे यहाँ पे मैंने एक स्टोर प्लेस कर रखा है और यहाँ से हम लोग पोटेंशियल डस्ट ले लेते हैं। देखिए यहाँ पे मैंने ऑलरेडी पोटेंशियल डस्ट स्टोर कर रखा है, क्योंकि जो ये एम्बर है इससे हम लोग पोटेंशियल डस्ट नहीं ले सकते। हालांकि हमारे पास काफ़ी सारे एम्बर्स हैं। यहाँ पे देखिए मैं इसे पोटेंशियल डस्ट देने वाला हूँ, और जैसे ही मैं इसे पोटेंशियल डस्ट दूंगा और इसका पूरा मैक्सिमम लेवल फुल हो जाएगा। आई I mean mean, ये टोटल मैक्स लेवल के हो जाएंगे जितना इसको जाना रहेगा, फिर इससे ज़्यादा लेवल नहीं हो पाएगा इनका। कोई भी डायनो अगर आप टेम करते हैं इस, इस वाले सर्वर में, आई मीन जो मैं खेल रहा हूँ इस वाले मोड में आप लोग, तो एक बार इसे पोटेंशियल डस्ट फीड करेंगे तो ये मैक्सिमम लेवल तक अपने चला जाएगा और फिर इसको दोबारा लेवल अप कर नहीं कर पाएंगे आप लोग। और यहाँ देखिए मैं इसको मैक्सिमम लेवल दे रहा हूँ, साथ साथ मैक्सिमम स्पीड देने की कोशिश कर रहा हूँ जितना हो सके। और यहाँ पे थोड़ा सा कैंसिल हो गया, मुझे फिर से सब कुछ करना पड़ेगा। चलिए इसे जल्दी से दे देते हैं। और इस बार सिर्फ स्टेमिना और इसके साथ साथ मैं इसकी स्पीड में ध्यान दूंगा। वेट वगैरह इसका ठीक ही ठाक है, हमें डैमेज की उतना खास ज़रूरत नहीं पड़ेगी, बट फिर भी थोड़ा सा डैमेज बढ़ा लेते हैं, बाय the way कभी ज़रूरत ही पड़ जाए। और यहाँ पे थोड़ी सी हेल्थ वगैरह भी बढ़ानी ज़रूरी है हमारे, क्योंकि कभी-कभी क्या होता है पैसिव में रहते हैं हमारे डायनो तो काफ़ी ज़्यादा डैमेज ले लेते हैं किसी क्रीचर से। और ये हमारा जो फाइनली जो है साठ लेवल यूज हो चुका है और साथ ही साथ हमारा 192 लेवल का हो चुका है। और ये हमारा टेम होगा, टेम होने में टाइम लगेगा, तो आज के लिए इतना ही रहने देता हूँ।
और तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अगर आप कोई वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक और साथ साथ चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। और भी मज़ेदार वीडियो पाने के लिए आप हमारे चैनल के बेल आइकन को आई मीन सब्सक्राइब के बाद बेल आइकन दबाना बिल्कुल भी ना भूलें, ताकि मज़ेदार और इंटरेस्टिंग वीडियो का अपडेट आपको टाइम टू टाइम मिलता रहे।